नमा मेस मेसान निर्वान रूपम विभम व्यापकम ब्रह्म वेदाश रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरेहम चिदाकास माकास वासम भजेहम नमः पारवती पदिये हारा हारा कासी विश्वना धाम के आज के इस भव्य लोकारपण का रिक्रम में मुख्य अथिति की रूप में पस्तित दुनिया के सबसे लोग प्रिय जन्नेता भारत के सुष्वी प्रधान मंत्री आदलिया सी नरिंद्र मोदी जी देश के कोने कोने से आज के समारों में अपना सानिद्य और आश्रिवात प्रदान करने के लिए हाँ पर पस्तित पोज्य संतजन प्रधेश की मानिय राज्यपाल सिमतियानंदी बेन पठेल जी भारती जन्ता पार्टी के राश्टिय अध्यक्स मानिय सी जगत प्रकास नड्डा जी प्रदेश सरकार में मेरे दोनों वरिष्ट सहयोगी उपमुख्य मंत्री सिकेशो परसाद मोर्य जी, डॉक्टर दनेश सर्मा जी भारती जन्ता पार्टी के अमारे सभी पदाधिकारिकन बिद्वजन और उपस्तित सभी भायो बेहनों आज बाबा विश्वनाद के पार किरपा हम सब पर वरिष रही है मागंगा प्रफुलित है और कासी के कोथवाल बाबा भैरो नाद भी आलादित है पुझे संतों का अश्रिवाद प्रधान मंत्री जी की अहेतुक औन कमपा उनकी पेणा उनका मार्क दरसन इस भब्य कासी विश्वनाद्धाम की रूप में न केवल कासी वासियों के लिए बलकि हजारों वर्सों की प्रतिक्सा जब मा गंगा इस धरा धाम पर आई थी तो कहते हैं या तो हिमाले में भगमान सिव की जटाओं में उलज गई थी या कासी में मड़कनिका में उलज गई थी और इस उलज़न को दूर किया है भारत माता की इस महान सपूत में जिन्हें आज भारत के प्रधान मंत्री के रूप में भारत वास्यों के गौरों प्राप्त हुआ है और कासी वास्यों का सवभाग्य है कि उत्तर प्रधेश से प्रतिनिधी के रूप में कासी को ये सवभाग्य प्राप्त हुआ कि वह स्री नरेंदर मौदी जी को अपना संसत की रूप में देश की संसत में भेजती है और इसलिए पूरी कासी पूरा भारत वासी देश और दुनिया में हर वह भारत वासी जो भारत और भारत ये संस्कृती भारत ये परंपरा भारत ये सब्विता कौन गामी है आज पर फुलित है आलादित है प्रधान मंतरी मौदी जी के प्रति बार बार उनका स्वागत करने के लिए उनका विनंदन करने के लिए पोज्य संत आला दित हैं उन्हें अपना अस्रिवाद देने के लिए क्योंकि हजारों वर्सों की तपस्या आज सार्थक होती वी दिखाई दे हम सब जानते हैं कासी बाबा विश्वनात का पावन धाम है लेकिन एक हजार वर्सों से जिन विप्रीद परस्टित्यों का सामना कासी ने किया उन विप्रीद परस्टित्यों का साकसी न केवल कासी वासी बल्कि हर भारत वासी रहा है यद्धिपि 77-80 के बीच में इंदोर की महारानी एल्य भाई होलकर जी ने इस छेत्र यहां पर बाबा विश्वनाद की पुनरस्थापना में उस समय महती योगदान दिया था महराजार अरजीस सिंग्जी ने मंदिर को सुण मंडित करने में अपना योगदान दिया ग्वालिर के महारानी ने भी उस कालखंड में अपना योगदान दिया लेकिन भब्य सुरूप इस रूप में परिकल्पलित होगा या साकार होतावा दिखाई देगा आद पूजे संत जन अपनी आँखों से इन सब चीज़ों को उससालिय है कि हमें ऐसे दोरदर्सी और यसंशी नेतरत्व के कारिकरने उनके सानिद्य हमें आगे बढ़ने और भारती संस्कृति और भारती परमप्रा को आगे बढ़ने का एक स्वभग्य प्राpt हो रहा है आप अनुवान कर सकते हैं कासी में बाबा विश्वनात का इधाम अयोध्या में इसी राम मंदिर के निर्मान की कारवाई उसी शरिंखला को एक नया सुरूप प्रदान करता है योग की परंपरा हो या कुम्ब को दुनिया की अमूर्त सांस्कृतिक धर्वर की रूप में मानिता देने का कारिक्रम भारती संस्कृति के परती भारत की सनातन मुल्यों सब्वेता और संस्कृतिकों को बैस्विक मंच पर प्रणरस्थापित करने के प्रधान मंत्री मोदी जी के इसी अभियान का हिस्सा है आज में सौसर पर प्रधान मंत्री जी का आप सब की वर से प्रदेश सरकार की वर से हरदे से स्वागत और अविनंदन करता हो और यह हम सब का सौभग्य है बाबा विश्वानाद धाम आज एक नए रूप में एक नए कलियवर की रूप में राष्ट पिता महात्मा गांधी की उस पीड़ा को दूर करने का भी एक माध्यम बना है जो आज से सौ वर से पहले राष्ट पिता महात्मा गांधी ने इसी कासी में आकर एपने पीड़ा को ब्यक्त किया था यहां की गलियों, तंग गलियों को देख करके, यहां की गंदगी को देख करके, गांधी जी के नाम पर बहुत सारे लोगों ने सत्ता प्राप्त की होगी, लेकिन गांधी जी के उस सपने को साकार करने का कार है कि कासी बावा विश्वनात का धाम इस भब प्रूप में हो, व वारानाशी पुरपते भजविश्वनाथम के इस भhव के साथ हम सब बाबा बिश्वनाथ के इस पावन धाम की प्रति निरंटर उस भक्त भावना के साथ भजते रहे इस बिश्वाश के साथ मैं आज के सौसर पर आदर्टणे प्रधानमंत्री जी का मानि गाचिपाल महोदे का पूज संतों का रास्तिय ध्यक्जी का सभी यहां पर समागत अतिदियों का हिर्दे से स्वागत और अब्रेंदन करता हूं हर हर